पाठ सोलह। हमारा शरीर। मनुष्य अपने लिए नित नए से नए साधनों का निर्माण करता रहता है। आज उसने लिखने के लिए कलम से लेकर यात्रा के लिए कार, रेलगाड़ी, हवाई जहाज़ और रॉकेट तक अनेक प्रकार के साधनों का आविष्कार कर लिया है। अभी और भी न जाने कितने साधन वह बनाएगा। पर क्या आपने कभी सोचा है कि इन बेशुमार साधनों के होते हुए भी हमारे लिए सबसे उपयोगी और अनिवार्य साधन कौन सा है? ऐसा साधन जिसके बिना हमारा किसी भी प्रकार का कोई काम हो ही नहीं सकता। शायद आपने अनुमान कर लिया हो, हमारे लिए सर्वाधिक उपयोगी साधन है हमारा शरीर। अन्य सभी साधन तभी हमारी सहायता करते हैं जब हमारा शरीर स्वस्थ हो। जिस व्यक्ति का शरीर ही काम न करता हो, वह न तो कलम से कविताएँ लिख सकता है, न ट्रैक्टर से खेती कर सकता है और ना ही रॉकेट से अन्य ग्रहों की यात्रा कर सकता है। संस्कृत के प्रसिद्ध महाकवि कालिदास ने कहा है, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, अर्थात संसार में कर्तव्य पालन के लिए पहला साधन शरीर है। हमारा शरीर एक मशीन या इंजन के समान है। जिस प्रकार इंजन को चलाने के लिए डीजल की आवश्यकता होती है, ठीक उसी प्रकार हमारे शरीर को निरोग रखने के लिए संतुलित आहार की आवश्यकता होती है। किंतु यदि हम बारीकी से इंजन की तुलना शरीर से करें तो हम देखेंगे कि हमारा शरीर एक विचित्र इंजन है, क्योंकि जब किसी इंजन में टूट फूट होती है तो वह अपने आप ठीक नहीं होती, बल्कि उसकी मरम्मत करनी या करवानी पड़ती है। जबकि यदि मनुष्य के लिए शरीर में कोई घाव हो जाता है या कोई बीमारी उत्पन्न हो जाती है तो कुछ दिनों में वह खुद ब खुद ठीक हो जाती है। मरहम पट्टी या दवा दारू की तो सिर्फ़ उसकी मदद के लिए आवश्यकता पड़ती है। इस संबंध में एक विशेष बात और है, वो ये है कि इंजन को चलाने के लिए ड्राइवर की आवश्यकता होती है, लेकिन हमारा शरीर रूपी इंजन स्वचालित है। इसमें तभी गड़बड़ होती है जब हम अपने आहार के नियमों का पालन नहीं करते। आहार अर्थात भोजन हमारे शरीर का मुख्य आधार है। यदि शरीर को उचित समय पर उचित मात्रा में उचित भोजन मिलता रहे तो यह सुचारू रूप से काम करता रहता है। इसके विषय में एक और बात याद रखने की है कि हमारा शरीर और हमारा भोजन दोनों एक जैसे तत्वों से बने हुए हैं। यही कारण है कि शरीर में जिन तत्वों की कमी होती है, भोजन द्वारा उनकी पूर्ति हो जाती है। अतः हम कह सकते हैं कि भोजन के निम्न कार्य है। एक, शरीर के आवश्यक तत्व जुटाना और उसकी कमी पूरी करना। दो, दैनिक कार्यों के लिए उसे शक्ति देना। तीन, शरीर की प्रक्रियाओं को नियमित करके शरीर को स्वस्थ रखना। इन कार्यों की पूर्ति करने के लिए हमारे भोजन में निम्नलिखित आवश्यक तत्व होने चाहिए। एक, प्रोटीन। प्रोटीन हमारे शरीर की वृद्धि में सहायक होता है। इसके द्वारा हमारे शरीर में नए ऊतकों का निर्माण और पुराने ऊतकों की मरम्मत भी होती है। दूध व दूध से निर्मित खाद्य पदार्थ, दालें, मटर, मेवे, सेम, सोयाबीन, मांस, मछली, अंडे आदि प्रोटीन के स्रोत हैं। दो, कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स शरीर को शक्ति प्रदान करता है। ये दो रूपों में प्राप्त होता है, स्टार्च के रूप में और शर्करा के रूप में। गेहूँ, चावल, बाजरा, मक्का, आलू, शकरकंद आदि स्टार्च के स्रोत हैं, जबकि चीनी, गुड़ आदि शर्करा के स्रोत हैं। शारीरिक श्रम करने वाले और वयस्कों व बच्चों को भोजन में अधिक मात्रा में शारीरिक श्रम करने वाले और वयस्कों व बच्चों को भोजन में अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स की आवश्यकता होती है। तीन, वसा। वसा भी शरीर को ऊर्जा देने वाला पोषक तत्व है। कार्बोहाइड्रेट्स की तुलना में इससे हमें अधिक ऊष्मा और ऊर्जा प्राप्त होती है। मक्खन, घी, तेल, मूंगफली आदि वसा के प्रमुख स्रोत हैं। वसा की अधिक मात्रा नुकसानदायक होती है। ये हमें मोटा बनाती है और कई बीमारियों को जन्म देती है। चार, विटामिन। विटामिन हमारी मांसपेशियों, अंगों व ग्रंथियों को बनाने में सहायक होते हैं। ये अन्य कई प्रकार से भी हमारी सहायता करते हैं, जैसे ये हमारी आँखों, कानों, नाक और त्वचा की सुरक्षा करते हैं, हमारे पाचन तंत्र को स्वस्थ रखते हैं, हड्डियों, दांतों और मसूड़ों को मजबूत रखते हैं आदि। ताज़ी सब्जियां, फल आदि विटामिन के स्रोत हैं। पाँच, खनिज। खनिज वे तत्व हैं जो हमारे शरीर को ठीक प्रकार से कार्य करने में सहायता प्रदान करते हैं। ये नई रक्त कोशिकाओं की वृद्धि एवं विकास के लिए भी आवश्यक होते हैं। ताज़ी सब्जियां, दूध, बादाम आदि खनिज के स्रोत हैं। छह, रुक्षांश। रुक्षांश हमारे शरीर में पाचन तंत्र को नियंत्रित करते हैं। ये भोजन को आहार नाल में धकेलकर कब्ज को रोकने में सहायता करते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां, ताज़े फल आदि इसके प्रमुख स्रोत हैं। सात, जल। जल भी हमारे भोजन का एक तत्व है। ये शरीर की सभी कोशिकाओं का एक महत्वपूर्ण संघटक होता है। वास्तव में तो हमारे शरीर का सत्तर प्रतिशत भाग जल है। हमारे शरीर में जल के अनेक कार्य हैं, जैसे यह हमारे शरीर के तापमान को नियंत्रित करता है। ये हमारे शरीर के तरल अपशिष्ट को पसीने आदि के माध्यम से बाहर निकालने में सहायता करता है। भोजन को तरल रूप में शरीर की सभी कोशिकाओं तक पहुंचाता है।
अतः हमें प्रतिदिन पाँच से छह लीटर जल अवश्य पीना चाहिए। अब तो आप समझ गए होंगे कि बीमारियों से बचने और शरीर को निरोग रखने के लिए स्वादिष्ट भोजन की अपेक्षा उचित अनुपात में उपरोक्त पोषक तत्वों से युक्त संतुलित भोजन अति आवश्यक है। आहार की भांति ही नियमित विहार या व्यायाम भी स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। समय पर सोना, समय पर उठना, घूमना फिरना, कसरत करना, आसन प्राणायाम करना और स्वच्छ रहना भी बीमारियों से बचने के लिए आवश्यक है। आहार विहार के इन सामान्य नियमों का पालन करके कोई भी व्यक्ति निरोगी रहकर दीर्घायु प्राप्त कर सकता है। किसी ने ठीक ही कहा है, एक तंदुरुस्ती हजार नियामत।